महर्षि अगस्त्य एक महान ऋषि थे। दक्षिण भारत में उनकी लोकप्रियता बहुत अधिक थी। दोस्तों, उन्होंने कई उल्लेखनीय कार्य किए थे। ऋषि अगस्त्य के वंशजों को अगस्त्य वंशी कहा गया है। ऋग्वेद में उनका उल्लेख मिलता है। हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने चैनल Gyan Manthan पर। और दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपको महर्षि अगस्त्य के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी के हुए शुरू करते हैं इस वीडियो को और देते हैं आपको जानकारी महर्षि अगस्त्य के बारे में। दोस्तों, ऋषि अगस्त्य वशिष्ठ के भाई थे। कुछ लोग इन्हें ब्रह्मा का पुत्र मानते हैं। महर्षि अगस्त्य को पुलस्त्य ऋषि का पुत्र माना जाता है। उनके भाई का नाम विश्रवा था, जो रावण के पिता थे। पुलस्त्य ऋषि ब्रह्मा के पुत्र थे। ऋषि वशिष्ठ के समान यह भी मित्रावरुणी के पुत्र थे। दोस्तों, महर्षि अगस्त्य ने विदर्भ नरेश की पुत्री लोपामुद्रा से विवाह किया था, जो विद्वान और वेदज्ञ थी। दक्षिण भारत में इसे मलय ध्वज के नाम से पांड्य राजा की पुत्री बताया जाता है। वहाँ इनका नाम कृष्णेक्षणा था। दोस्तों, इनका यम वाहन नाम का एक पुत्र था। महर्षि अगस्त्य की गणना सप्त ऋषियों में की जाती है। ये भगवान शिव शंकर के सबसे सात श्रेष्ठ शिष्यों में से एक थे। महर्षि अगस्त्य राजा दशरथ के राजगुरु भी थे। दोस्तों, महर्षि अगस्त्य को मंत्र दृष्टा ऋषि कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने अपने तपस्या काल में उन मंत्रों की शक्ति को देखा था। ऋग्वेद के अनेक मंत्र इनके द्वारा दृष्ट हैं। महर्षि अगस्त्य ने ही ऋग्वेद के प्रथम मंडल के एक सौ पैंसठ सूक्त से एक सौ इक्यानवे तक के सूक्तों को बताया था। साथ ही इनके पुत्र दृढ़च्युत तथा दृढ़च्युत के पुत्र इधमवाह भी नवम मंडल के पच्चीसवें तथा छब्बीसवें सूक्त के दृष्टा ऋषि थे। ऋषि अगस्त्य ने ही इंद्र और मारुतों में संधि करवाई थी। दोस्तों, अगस्त्य ऋषि ने ही विंध्याचल की पहाड़ी में से दक्षिण भारत में पहुंचने का सरल मार्ग बनाया था। यह भी कहा जाता है कि इन्होंने अपनी मंत्र शक्ति के बल पर विंध्याचल पर्वत को भी झुका दिया था। महर्षि अगस्त्य समुद्रस्थ राक्षसों के अत्याचार से देवताओं को मुक्ति दिलाने हेतु एक बार सारा समुद्र का जल पी गए थे। महर्षि अगस्त्य के बारे में कहा जाता है कि एक बार उन्होंने अपनी मंत्र शक्ति से पृथ्वी पर मौजूद सारे सागर, महासागर और समुद्र का जल समूचा पी गए थे। दोस्तों, इसी प्रकार इल्लवल तथा वातापी नामक दुष्ट दैत्यों द्वारा हो रहे ऋषि संहार को इन्होंने ही बंद करवाया था। मणिमती नगरी के इल्लवल तथा वातापी नामक दुष्ट दैत्यों की शक्ति को नष्ट कर दिया था। अगस्त्य ऋषि के काल में राजा श्रुतर्वा, बृहदस्थ और त्रसदस्यु थे। इन्होंने अगस्त्य ऋषि के साथ मिलकर दैत्यराज इलवल को झुकाकर उससे अपने राज्य के लिए धन संपत्ति मांग ली थी। दोस्तों, दक्षिण भारत में ऋषि अगस्त्य सर्वाधिक पूजनीय हैं। श्री राम अपने वनवास काल में ऋषि अगस्त्य के आश्रम में एक बार पधारे थे। दोस्तों, ऋषि अगस्त्य के वंशजों को अगस्त्य वंशी कहा गया है। अगस्त्य वंश के गोत्रकार करम्भ, कौशल्य, क्रतुवंशोद्धव, गंधार, कावन, पौलसत्य, पौलह, मयोभू, सकट, सुमेधस के गोत्रकार अगस्त्य मयोभू तथा महेंद्र इन तीनों प्रवरों के हैं। अगस्त्य पौर्णिमास ये गोत्रकार अगस्त्य पारन पौर्णिमास इन तीन प्रवरों के हैं। तो दोस्तों, यह थी जानकारी अगस्त्य मुनि से जुड़ी हुई। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो जुड़े रहिए आप हमारे चैनल के साथ और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।